महामत कहे महबूब जी, मोहे खेल दिखाया बुजुर्ग, करो मीठी बातें मुझसे, मेरे मीठे खसम हक, मेरे मीठे खसम हक, kari kamri re. Pranam Ji सुंदर साथ जी। आज ये हमारी Jagni Yatra का पहला दिन है। पहले दिन में हमारे अशोक जी ने अब जाग देखो सुख जागनी, ये सुख सुहागिन जोग, तीन लीला चौथे घर की, चारों का यामी भोग। बहुत सुंदर वचन अपने सुनाए। अब मैं भी दो शब्द सुनाने जा रही हूँ मेरा जी की मेहर से। kari kamri re. Swami ji की आज्ञा हुई कि कीर्तन के ऊपर आप दो शब्द बोलिए, तो मेरे दिल में यही आया, यही कि kari kamri re, ये प्रकरण कब उतरा? जब सुंदर साथ के बीच में भेष भूषा वरण हर तरह की जाति पाति की रेखाएं खींचने लगी, तो ये प्रकरण आया। उन्होंने सब सुंदर साथ को कैसे वैरागी भेष धारण करवा दिया। सिर्फ वैरागी भेष धारण करने पर अगर हम कहें कि दिल में वैराग्य आ गया तो शायद नहीं। तो kari kamri पहनने की बात की गई गई है। kari kamri, क्या काला कपड़ा पहन लें तो ये हमारी कामरी है? ये kari kamri नहीं है। जब तक हमारे दिल में वो प्रेम ना आ जाए, वो इश्क ना आ जाए जो हमारा श्रृंगार है। हमारी आत्मा का श्रृंगार किससे होगा?
इश्क से। इश्क के बिना हमारा श्रृंगार नहीं सज सकता। काला रंग एक ऐसा रंग है जिसपे कोई भी दुनिया का रंग नहीं चढ़ता। कितने भी रंग हो, काले रंग पर चढ़ाना चाहो तो चढ़ेंगे? नहीं चढ़ेंगे ना। जब हमारे दिल में इश्क आ गया, वो अनन्य प्रेम आ गया, फिर हम किसी तरह से भी दूसरी नवदा भक्ति में नहीं जा सकते। हमारे अंदर वो नवदा भक्ति आएगी ही नहीं। तभी तो कहा है, इश्क बड़ा रे सबन में, ना कोई इश्क समान, एक तेरे इश्क बिना उड़ गई सब जहां। इश्क बड़ा रे सबन में, सब में क्या बड़ा है? इश्क बड़ा। kari kamri re मोको प्यारी लागे तू, तू मुझे क्या लगती है? बहुत प्यारी लगती है। जब किसी के दिल में प्रेम आ जाएगा ना, तो उसके सारा संसार क्या कुछ भी ऐसा नहीं लगेगा कि उसको बुरा लगेगा। सबके अंदर प्रेम ही प्रेम दिखाई देगा, क्योंकि उसका हृदय किस में भर जाएगा? प्रेम से लबालब हो जाएगा। जैसा चश्मा लगा लोगे ना, वैसा ही दिखाई देगा। यदि हमारे अंदर प्रेम है, इश्क है, तो हमारे, हमें सामने भी क्या दिखाई देगा? प्रेम ही प्रेम दिखाई देगा। वो आपको कोई बात भी कहेंगे ना, आपको बुरी नहीं लगेगी, आपको अच्छी लगेगी। आपके अंदर कौन से विचार आएंगे? सकारात्मक विचार आएंगे, नकारात्मक विचारों का कोई स्थान नहीं रहेगा। इसलिए कह रही है इंद्रावती जी, सिर्फ इंद्रावती जी नहीं, कहा तो उन्होंने है, लेकिन ये सब किसके लिए है? हमारे लिए, हम सब के लिए है। मोको प्यारी लागे तो मुझे बहुत ही प्यारी लगती है। सब सिंगार को शोभा देवे। किसको शोभा देती? सब श्रृंगार। हमारे अंदर सब श्रृंगार क्यों ना सज ले हम। जैसे कि सेवा का भी श्रृंगार है। जो सेवा करते हैं ना, ये भी एक श्रृंगार है। अभी सेवा के बारे में आप सुन रहे थे, लेकिन सेवा कोई कर रहा है, तन से कर रहा हो, मन से कर रहा हो, धन से कर रहा हो, यदि उसके अंदर प्रेम नहीं है तो वो सेवा भी किस काम की। तन से सेवा की, मान लीजिए तन से तो सेवा की, लेकिन उसमें क्या भरा हुआ है? मैं खुद ही।
तन से क्या वो सेवा लगेगी? क्योंकि तन की आपने सेवा की, उस मैं खुद ही को तो मिटाया ही नहीं, मैं खुद ही आ गई कि मैं सेवा कर रही हूं और ये सेवा मैं ही करूं, तो वो भी सेवा नहीं। क्योंकि सेवा में अगर प्रेम आ जाए तो क्या है, सोने पे सुहागा है। इसलिए जो भी सेवा भी करो, चाहे तन से करो, चाहे मन से करो, चाहे धन से करो, लेकिन उसमें क्या होना चाहिए? प्रेम होना चाहिए। थोड़ी भी मैं खुदी नहीं होनी चाहिए। इस मैं खुदी को मार देना चाहिए। तभी तो क्या कहा है, मारिया क्या, काढ़िया क्या, क्या हो जुदा, यही मैं खुदी टले तो बाकी रहा। यदि ये कह दे कि मैंने किया, मैंने किया, तो मेरी मैं खुदी है। इसको मैं खुदी को तो समाप्त करना है। तभी तो खिलवत ग्रंथ को के अंदर प्रकरण ही क्या आ गए, मैं खुद ही मारने के प्रकरण है। इस मैं खुदी को समाप्त कर देना है। यदि ये मैं खुद ही समाप्त हो गई जिस दिन, तो फिर कौन रह जाएगा? करने वाले कौन रह जाएंगे? एक राज्य। हम संसार को रिझाने के लिए निकलते हैं। एक राज्य को रिझा लिया, राज्य के ऊपर सब सोच लिया कि ये सब करने वाले राज्य हैं, मैं तो कुछ है ही नहीं। और वास्तव में ना मैं शुरू में थी, ना बीच में हूं, ना आखिर में। हमने इसमें खुद ही को समाप्त करना है, तभी सेवा का फल है। तभी वाणी में भी क्या कहा है, प्रेम सेवाएं पांच सौ पार, ए वचन धनी के कही था। वचन धनी ने क्या कहे? प्रेम की बात की है। प्रेम होना चाहिए। ये बात हुई सेवा की। अगर ज्ञान की बात मिले, ज्ञान भी श्रृंगार है, ज्ञान से भी श्रृंगार होता है। कोई कहे कि मैं चर्चा करती, मेरे मेरे को अठारह हजार सात सौ अठावन चौपाइयां याद हो गई, मुझे पूरी बीतक याद है, मैं चर्चनी की महाविशारद हूं, एक एक गली क्या, कूचा कूचा क्या, थंब गिन लेते हैं, मेहराबें गिन लेते हैं। तो ये भी क्या है हमारे, यही बुजुर्गी साथ जी भया गले में, यही ना देवे देखने एक खूबी इन लो, यही बुजुर्गी साथ जी। ये बुजुर्गी है सुंदर साथ जी, कभी भी बुजुर्गी मत लो, कितना भी ज्ञान क्यों ना आ जाए, इस ज्ञान से आप सारे संसार को मुक्ति दे सकते हो। मुक्ति देने वाली वाणी है ये। लेकिन यदि आप कहो कि मुझे बहुत कुछ आता है, मैं प्रवक्ता हूं, मेरे जैसी चर्चा कोई नहीं कर सकता, तो ये भी क्या है हमारी मैं खुदी। इस मैं खुदी को भी समाप्त करना है। ज्ञान की बुजुर्गी लेना अहंकार है। ये ऐसा अहंकार है जो कि जब किसी के अंदर आ जाता है ना, तो आगे बढ़ने नहीं देता। राजी के मुखारबिंद की शोभा नहीं आ सकती, क्योंकि शोभा कब आएगी? जब हमारे अंदर प्रेम आएगा। ज्ञान हमें क्या सिखा रहा है? प्रेम। वो हमारे अंदर आ ही नहीं रहा। ज्ञान प्रतिष्ठा की तरफ भाग रहा है, मैं ले लूं प्रतिष्ठा, मैं ले लूं प्रतिष्ठा। नहीं सुनते साथ जी। ज्ञान में और प्रेम में 36 का आंकड़ा है। हाँ, दोनों अगर मिल जाएं, ज्ञान हमें लक्ष्य बता रहा है। यदि ज्ञान हम लक्ष्य की तरफ चलेंगे, प्रेम के द्वारा चलेंगे, तो हम अपने धनी को पा सकते हैं और जो हम यहाँ करने आए हम कर सकते हैं। अभी समर्पण की भी बात आ रही थी, अभी सुन रहे थे हम समर्पण। समर्पण, हमारा समर्पण पूरा होना धनी के ऊपर चाहिए। हर चीज धनी आपकी है, मेरा कुछ भी नहीं है। मैं कुछ भी कर रही हूं, चाहे मैं ज्ञान से कर रही हूं, तन से कर रही हूं, मन से कर रही हूं, धन से कर रही हूं, सेवा कर रही हूं, ये हमारा समर्पण होना चाहिए। हे धनी, आप हमसे करवाने वाले हो, मैं इसमें कुछ नहीं। संतोष, अगर हम कहें कि हमारे अंदर संतोष आ गया, गोधन गजधन बाजधन और रतन धन खान, जब आवे संतोष धन, सब धन रतन, सब धन धूल समान। संतोष कितना भी आ जाए, लेकिन ये भी उस इश्क के बिना, प्रेम के बिना क्या है, अधूरा है। संतोष जिसके अंदर आ जाता है ना, उसके अंदर इतना प्रेम आ जाता है, वो ये नहीं कहेगा कि मुझे तो संतोष आ गया, मेरे पास झोंपड़ी है, मैं तो झोंपड़ी में ही रहना पसंद करती हूँ, या मुझे इतनी चौपाई आ गई। किसी बात का भी उसे अहंकार नहीं आएगा। संतोष जो है हमें सिखा रहा है कि अंदर अगर आपके आ गया तो समझ लीजिए कि प्रेम आ गया। प्रेम का आना बहुत ज़रूरी है, इश्क का आना बहुत ज़रूरी है। वैराग्य की भी बात कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा ही बोलूँगी क्योंकि समय ही मुझे 20 मिनट का मिला। वैराग्य, वैराग्य कोई कहे कि मैंने तो वैराग्य, राग से वैर हो गया मुझे, किसी तरह से मुझे कोई प्रेम ही नहीं, मैं तो किसी से प्रेम करता ही नहीं। यदि आपका किसी के प्रति प्रेम ही नहीं तो आपका धनी के प्रति भी प्रेम नहीं हो सकता। लेकिन इसका मतलब नहीं है कि मैं मोह करूं, हम सबसे मोह करने, मोह में और किसी को अपना बनाने में, प्रेम करने में अंतर होता है। हम सुंदर साथ से अगर प्रेम कर रहे हैं तो ये मोह नहीं है। मोह किसका होता है? रिश्तेदारियों का। रिश्तेदारियों को हम देखते हैं, रिश्तेदारियों का बन के देखते हैं, लेकिन रिश्तेदारी हमारी कभी बनती नहीं। दो लाइनें मैं जरूर सुनाऊंगी, मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, आजकल मैंने सुनी थी। मैं सबदा हो के देख लिया, एक तेरा होना बाकी है। मैं सब नू मिल के देख लिया, एक तेरा मिलना बाकी है। मैं जग दे ताने सैली ते, एक तेरा प्यार ही बाकी है। मैं सबदा हो के देख लिया, एक तेरा होना बाकी। हमें रिश्तेदार राग से वैर होना चाहिए, हमें मोह नहीं करना किसी से। संसार का कितना भी बन के देख लो, कोई आपका बनने वाला नहीं है। वैराग्य का मतलब ये नहीं कि हमने घर बार छोड़ दिया तो हम कहें कि हमें राग से वैर हो गया। गलत, मैं नहीं मानती इस बात। ये जो वैर है दिल से होना चाहिए, ऊपर कहने से नहीं। जब दिल से आ जाएगा ना तो हमें धनी से प्रेम हो जाएगा, इश्क हो जाएगा। हम धनी के प्रेम में इतना गर्क हो जाएंगे कि ये संसार ऐसे लगेगा कि बस ये धूली सामान। वैराग, एक शमशान का भी वैराग होता है। घर में कुछ लड़ाई झगड़ा हुआ तो हमारे दिल में क्या आ गया, अरे आश्रम में रह लेते हैं जा करके। आश्रम में जब जाकर के रहने देखा, अरे यहाँ तो सुबह सुबह चार बजे उठना पड़ता है, सारी काम भी करने पड़ते हैं, अपनी इच्छा से ना खा सकते हैं ना पी सकते हैं, बैठ सकते हैं। जो इंसान चार आदमियों से गुजारा नहीं कर सकता वो जाकर के सौ, दो सौ, चार सौ में कैसा गुजारा कर सके। तो ये वैराग्य है ना, कुछ आया होता है वो क्या हो जाता है, रफू चक्कर हो जाता है। वो वैराग्य नहीं।
वो भी वैराग्य नहीं जो कुछ पल का, कुछ ही समय की घर, घर में लड़ाई झगड़ा हुआ और वैराग्य आ गया। नहीं, ज्ञान से वैराग्य हो जाता है ना जब, जब ज्ञान से, तो फिर ये संसार अच्छा नहीं लगता। फिर समझ में आ जाती है नहीं, हमें किससे करना है राग, सिर्फ अपने धनी से। हम हर पल हर क्षण खाते पीते सोते सुपन सोवर जागृत, दम ना छोड़े माशूक को जाकी हक सो। हमारी धनी से निस्बत है, हमारा धनी से प्रेम है, तो हम अपने धनी के प्रेम में हर पल डूबे रहते। हमारी सुरता हर पल किस में लगी रहती है? उस धनी के धनी में। सुरता एक ही राखिए मूल मिलावे माहे, श्याम श्यामा जी साथ जी तले भोम बैठे हैं। हर पल इच्छा क्या करती है, बस अब इस संसार को नहीं देखूं, किसको देखूं? मैं देखूं तो अपने धनी को देखूं, देखूं तो अपने धनी के शोभा को देखूं, देखूं तो धनी के अंगों में डूब जाऊं, उनके एक एक अंग को प्रेम में डूब करके बस इस तरह से डूब जाऊं कि उस समुंदर से मैं निकलना पसंद नहीं करूं। उस प्रेम में डूब करके इस संसार को देखना मुझे अच्छा नहीं लगे। अगर मेरी इच्छा भी कर रही है जाने की तो कहाँ जाऊं? अपने परम धाम के 25 पक्षों में। हर पल मेरी सुरता उस हौज कौसर में रहे, मैं उस हौज कौसर की मछली की तरह उस आनंद में डूबी रहूं। हर पल जाऊं तो कहाँ जाऊं? उस जमुना जी में झील ना करूं। अगर घूमने की मेरी इच्छा ही करती है तो कहाँ जाऊं? या दुनिया के मेलों में जा कर के क्या करूंगी? इच्छा करेगी मैं कहाँ जाऊंगी? मानिक पहाड़ में चली जाऊंगी। और मानिक पहाड़ के हंडो हिंडोलों में जहाँ दुनिया जाती है तो क्या झूले झूलती है ना, ऊपर जाएगा झूला तो दिल धक धक करेगा, नीचे आएगा तो धक धक करेगा। लेकिन वहां परम धाम में जब मैं मानिक पहाड़ के हिंडोलों में घूमूंगी ना, जब मैं उनमें झूले लूंगी, कितना आनंद आएगा, कितना प्रेम आएगा। उस आनंद में डूब करके मेरी सुरता उस धनी के प्रेम में डूब जाएगी और उससे बाहर निकलना नहीं चाहेगी। इच्छा ही नहीं करेगी कि मैं इन सुखों को छोड़ूं और संसार को देखूं।
संसार को देखना चाहेगी वो, वो दोनों संसार को पीठ दे देगी, काल माया को भी पीठ दे देगी और योग माया को भी पीठ दे करके अपने धनी के प्रेम में डूब जाएगी। अगर घूमना है तो अपने परम धाम के सुखों में घूमेंगे, उस इश्क में डूबेंगे, उस प्रेम में डूबेंगे। इसलिए कहा है सब सिंगार को शोभा देवें, मेरा दिल बांधिया तुझसो। क्योंकि मेरा दिल किससे लग गया है? हे धनी, अब तुम्हारे प्रेम में लग गया। अब धनी का प्रेम ही मेरे लिए सर्वप्रिय। अब इस संसार के नाते रिश्ते सब झूठे हैं, उनसे मेरा कोई रिश्ता नहीं। अब मैं अपने प्रेम में, धनी के प्रेम में, धनी के इश्क में डूबना चाहूंगी। इन्हीं वचनों के साथ मैं अपने शब्दों को विराम दूंगी। सुंदर साथ जी, बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सतगुरु महाराज की।
महाराज की।
Pranam Ji सुंदर साथ जी, Pranam Ji.
बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की।